हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में ratio and proportions के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस सॉल्व करना बताऊंगा। जिन लोगों ने मेरी पहले की वीडियो नहीं देखी है वो डिस्क्रिप्शन लिंक में जाके मेरी पहले की वीडियो देख सकते हैं। शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, यदि A is to B equal to five is to seven हो तो three A plus five B is to five A minus two B ज्ञात कीजिए। तो हमको क्या दिया है, ए इज टू बी दिया है। ए इज टू बी का मतलब होता है ए अपॉन बी, किसके इक्वल है, फाइव इज टू सेवन। तो फाइव इज टू सेवन का मतलब हो गया फाइव अपॉन सेवन। और हमको कैलकुलेट क्या करना है, three A plus five B upon five A minus two B, ये हमको कैलकुलेट करना है। तो ये कैसे कैलकुलेट करते हैं, तो जो ऊपर ए है तो ऊपर वाला नंबर ए हो जा, ए मान लेते हैं, और नीचे बी है, बी नीचे वाला नंबर हम बी मान लेते हैं। तो ए की जगह हम फाइव रखेंगे और बी की जगह सेवन रखेंगे इस इक्वेशन में। तो ए की जगह क्या रखेंगे, फाइव रखेंगे। तो three into five plus five into seven, B की जगह क्या रखेंगे, सेवन। तो फाइव इंटू सेवन अपॉन नीचे क्या रखेंगे, फाइव इंटू ए की जगह फाइव माइनस टू और इंटू सेवन, ठीक है, यहाँ सेवन है, टू इंटू सेवन। फिर से लिख लेते हैं, जगह कम पड़ रही है। Three A plus five B है तो ए की जगह क्या रखेंगे, three into five plus five into seven upon नीचे क्या है, five A minus two B, तो फाइव इंटू ए की जगह five minus two into B की जगह सेवन। तो कितना हो जाएगा ऊपर, फाइव थ्री जा फिफ्टीन प्लस फाइव सेवन जा thirty five, fifteen plus thirty five, और नीचे कितना हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव माइनस फोर्टीन, तो कितना हो जाएगा ऊपर, फिफ्टी अपॉन इलेवन, ठीक है। तो ये इसकी वैल्यू आ जाएगी three A plus five B is to five A minus two B. इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं फिफ्टी इज टू इलेवन, ये आपका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर टू है, यदि zero point seven five is to X equal to five is to eight हो तो एक्स का मान ज्ञात कीजिए। तो हमको क्या दिया है, zero point seven five is to X दिया है, तो इस टू एक्स का मतलब अपॉन एक्स इक्वल टू किसके दिया है, फाइव इज टू एट, तो फाइव इज टू एट का मतलब फाइव अपॉन एट। अब हम क्या करेंगे, इनको क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। तो zero point seven five into eight किसके इक्वल हो जाएगा, फाइव एक्स के इक्वल हो जाएगा। तो फाइव इंटू एक्स किसके इक्वल हो जाएगा, zero point seven five into eight के। तो यहाँ से एक्स की वैल्यू क्या आएगी, एक्स बराबर zero point seven five into eight upon five आ जाएगा।
ठीक है, ये नीचे फाइव है, फिर से लिख लेता हूँ इसको। तो x बराबर क्या हो जाएगा, zero point seven five into eight upon five हो जाएगा। तो यहाँ से x की वैल्यू कितनी आ जाएगी, x की वैल्यू वन पॉइंट टू हो जाएगी। इसको सिंपल करेंगे हम तो x का मान वन पॉइंट टू हो जाएगा, ये इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थ्री है, फाइव नाइन ट्वेल्व का चतुर्थानुपाती ज्ञात कीजिए। तो इनका जो फोर्थ proportions है वो फोर्थ proportions या चतुर्थानुपाती हमको कैलकुलेट करना है। तो मान लेते हैं, माना चतुर्थानुपाती क्या है, था नुपाती x है। जब चतुर्थानुपाती x हो गया तो आपके नंबर अब क्या हो जाएंगे, आपके नंबर फाइव नाइन ट्वेल्व और x हो जाएंगे। ठीक है, अब क्या होता है, जो proportions होते हैं तो जो पहले फाइव और नाइन का जो ratio होगा वो ट्वेल्व और x के ratio के इक्वल होगा। तो पहले दो नंबर का ratio लास्ट के दो नंबर के ratio के इक्वल होगा। तो इसको कैसे लिखेंगे, फाइव इस टू नाइन किसके इक्वल होगा, ट्वेल्व इस टू एक्स के। ठीक है, क्योंकि फोर्थ नंबर एक्स है तो इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे तो फाइव एक्स इक्वल टू कितना हो जाएगा, twelve into nine, five x equal to twelve into nine हो जाएगा। तो एक्स बराबर कितना हो जाएगा, एक्स बराबर twelve into nine upon five. तो इसको सिंपल करेंगे तो यहाँ से एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी बताइए, एक्स की वैल्यू ट्वेंटी वन पॉइंट सिक्स हो जाएगी। तो एक्स बराबर क्या आएगा, ट्वेंटी वन पॉइंट सिक्स। और इसको हमने क्या माना था, फोर्थ प्रोपोर्शन या चतुर्थानुपाती माना था। तो इसका फोर्थ प्रोपोर्शन क्या हो जाएगा, ट्वेंटी वन पॉइंट सिक्स हो जाएगा। ये इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फोर है, एटीन ट्वेंटी फोर का तृतीयानुपाती ज्ञात किया ज्ञात कीजिए या इसका तृतीयानुपाती क्या होगा। तो थर्ड proportions हमको कैलकुलेट करना है। तो थर्ड proportions कैसे कैलकुलेट करते हैं, मान लेते हैं, माना तृतीयानुपाती जो है x है, x है, ठीक है, तृतीयानुपाती x मान लिया। अब चार नंबर क्या हो जाएंगे, क्योंकि जब फोर नंबर होंगे तभी दो दो का ratio निकलेगा। तीन नंबरों में दो डबल डबल ratio नहीं आएगा। पहले दो नंबर का आप ratio ले लेंगे, लेकिन थर्ड नंबर का ratio किसके साथ लेंगे, तो उसके लिए फोर्थ नंबर होना चाहिए। तो हम क्या करते हैं, इसमें एटीन ट्वेंटी फोर जो सेकेंड नंबर होता है इसको हम दोबारा लिख लेते हैं ट्वेंटी फोर, और फोर्थ जो हमने तृतीयानुपाती माना है वो एक्स मान लिया है। तो तृतीयानुपाती कैसे निकालेंगे हम, इन दो का ratio इक्वल होना चाहिए इन दो के ratio के इक्वल। बस आपको ये ध्यान रखना है, जब तृतीयानुपाती निकालेंगे तो चार नंबर बनाने के लिए या फोर संख्याएँ बनाने के लिए हम क्या करेंगे, जो सेकेंड संख्या है उसको दोबारा रिपीट कर देंगे। यहाँ हमने क्या किया है, एटीन और ट्वेंटी फोर को हमने दो बार लिख दिया, ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर और फोर्थ हमने एक्स लिख दिया है, जो हमारा ये तृतीयानुपाती है, यही हमको कैलकुलेट करना है। तो एटीन अपॉन ट्वेंटी फोर क्या हो जाएगा, पहले दो नंबर का ratio किसके इक्वल होगा, बाद के दो नंबर के ratio के इक्वल होगा, ट्वेंटी फोर अपॉन एक्स। ठीक है, तो eighteen into x equal to कितना हो जाएगा, एटीन इंटू एक्स बराबर twenty four into twenty four. तो एक्स बराबर क्या होगा, twenty four into twenty four upon eighteen. ठीक है, इसको सिंपल करेंगे तो एक्स बराबर कितना आ जाएगा, थर्टी टू आ जाएगा। यहाँ एक्स की वैल्यू थर्टी टू हो जाएगी। तो इसका जो थर्ड प्रोपोर्शन या तृतीयानुपाती होगा उसकी वैल्यू क्या होगी, थर्टी टू होगी। तो इसका आंसर थर्टी टू आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फाइव है, चार और नौ का मध्यानुपाती क्या होगा। तो इनका मिड प्रोपोर्शन हमको कैलकुलेट करना है। मध्यानुपाती क्या होता है, मिड proportions होता है। तो मिड proportions या मध्यानुपाती कैसे कैलकुलेट करते हैं, तो मध्यानुपाती या मिड प्रोपोर्शन बोलते हैं, मिड proportions किसके इक्वल होगा, equal to square root first number four into second number nine. तो पहला नंबर या पहली संख्या गुणा दूसरी संख्या square root के अंदर, तो कितना हो जाएगा, square root thirty six, thirty six का square root कितना होगा, सिक्स हो जाएगा, या छत्तीस का जो वर्गमूल है वो सिक्स हो जाएगा। तो इसका मिड proportions या मध्यानुपाती क्या होगा, सिक्स होगा। तो मध्यानुपाती का आप फार्मूला याद रखिएगा, मध्यानुपाती या मिड प्रोपोर्शन बराबर होता है square root first number into second number, पहली संख्या गुणा दूसरी संख्या, दोनों का जो गुणनफल आएगा उसका हम वर्गमूल ले लेंगे, वो मध्यानुपाती हो जाएगा। आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है इसको सब्सक्राइब कर लें, ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। देखना आने वाले टाइम में मैं थोड़ा-थोड़ा पढ़ा के आपको आपका math इतना इजी बना दूंगा ताकि आप क्वेश्चन देखकर ही सॉल्व करने लगेंगे, फिर आपको ये सॉल्व करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप देखते ही उसका आंसर निकाल सकते हैं। तो आप मेरे चैनल से जुड़े रहने के लिए इसको सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करें और अपने फ्रेंड के साथ शेयर भी करें। Thank you.